पूरा देखने के लिए पिछले एपिसोड जरूर देखेगा पिछले एपिसोड मिंग टैन ने अपना पूरा टाइम टेवल मिया और जाओमी को पकड़ा दिया था अब उसको देखे रूच जाते हैं क्योंकि उसमें खाने के टाइम के अलावा और कोई फिर टाइम होता ही अब मिंग टैन को किस वक्त ट्रेंड करेंगे इस बारे में काफी सूचरे होते हैं और तभी मिया टाइम टेवल को बड़ी बारकी से रिसर्च करके देखती है और बड़ी मुश्किल से उसको एक फ्री टाइम मिल जाता है और फिर वो खुशी से उचलती है कि इस टाइम मे मैं उसको ट्रेंड करूंगे अब इस पर जाओ में कहती है कि नहीं नहीं उसको मैं ही ट्रेंड करूंगे और इस तरह ये दोनों जगडने लगती है अब मिंग टैन ऐसक्रीम शॉप में रैविट के बेस में काम कर रहा होता है तब ही वो फैंग्यू को आते वे देखता है और वो तुरंद चेक करता है कि शॉप में स्ट्रोवेरी आइसक्रीम है या नहीं लेकिन वहाँ पर एक आइसक्रीम बची होती है और वो काउंटर को मैनेज करती हुई लड़की से कहता है कि वो एकलोती स्ट्रोवेरी आइसक्रीम किसी और को ना दे और इसको फैंग्यू क कर नौटी स्माटने लगता है अब फैंग्यू आकर स्ट्रोबेरी ऐस्क्रीम मांगती है तो काउंटर पर खड़ी लड़की कहती है कि सिर्फ एक ही ऐस्क्रीम बची वही है आप बहुत यह खुश किसमत हैं जो एन वक्त पर आ गई वरना तो मिलती नहीं आपको बहार जो रै सच में मिंग टायन ही है लकिन मिंग टायन फैंग्यू को छुपकर देखता रहता है और उसे खुश देखकर खुद भी खुश होता है अब अगले सीन में दिखाते हैं तो सुनहाओ और जाओमे के पापा एक बॉक्सिंग रिंग में खुब लड़ रहे होते हैं जाओमे के सीनियर हुआ करते थे और उन्होंने मुझे ये मूवमेंट सिखाए थे लकिन बदकिस्मती से अचाना को चल बसे अब इस दुनिया में इस मूवमेंट को सिर्फ मैं ही जानता हूँ और दोस्तों यहाँ पर हम गयस कर सकते हैं कि यह शायद मिंग टैन के पापा की बात कर र कर रहा हूँ इसलिए तुम्हारे बापा से ट्रेनिंग लेने आये हूँ अब वो अपने बापा को बड़े गुस्ते से देखती है और बड़ा गुस्ता करती है लेकिन वो कहते हैं कि यह तो तुम्हारा है आइडिया था कि मैं इस्टुट्रेंट्स को ट्रेन करके पैसे करेंगे क्या अरे बेटा वो तुम्हारा पोनेंट हो सकता है मेरा तो नहीं अब जाओ में नाराज होकर चले जाती है फिर जाओ में की बापा कहते है कि तुम जल्दी से जाओ में के साथ सूला कर लो अब अगले सीन में फैंग्यू कॉलेज में होती है और उसे एक मैस्ज जाता है उसमें टूनामेंट के स्केडिल होता है फैंग्यू का प्लान था कि मिंग्टैन डिरेक्ली फैनल में उससे मुकाबला करें लेकिन इस स्केडियू के अनुसार मिंग्टैन को कई क्वालिफाइंग मैच खिलने होंगे और तभी जाकर वो फैनल से पहुंच पाएग और फिर मिंग्टैन का नाम देकर हो कहता है कि ये लड़का एकदम बेकार है बॉक्सिंग के बारे में कुछ भी ने जानता पता नहीं ये इस टूनामेंट में कैसे आ गया अब सुनाओ पूछता है कि क्या तुम मिंग्टैन को जानते हो और अकडू कहता है कि जानता हूँ वो मेरे साथ ही हाइज स्कूल में पढ़ता था दरसल वो मेरे साथ ही बैठता था और मेरा स्कूल बैग भी वह उठाता था और तभी मिंग टैन वहाँ से गुजरता है और अकड़ उसको बुराता है लेकिन वो एगनॉर करके चला जाता है अब अकड़ भाग कर उसको रोकता और कहता है कि कल की मार भूल गय क्या बच्चू गुटनों पर बैट कर तुम कल गिड़ गड़ा रहे थे कि छोड़ दो छोड़ दो और आज इतना अटिटूट कैसे दिखा रहे हो और तभी कोई आकर उसकी उंग्रे मर उड़ता है ओ ये तो फैंग्यू निकली वो गुस्से में कहती है कि मिंग्टैन पर हाथ रखने की तुमारी हमत कैसे हुई जैंग्जी कॉलेज का रूल है कि हम अपनी पावर भार के लोगों पर यूज नहीं कर सकते अगर ऐसा किया तो हमें बहुत ही खतुनाक पनिशमेंट दिया जाता है और अगर ये रूल नहीं होता तो इस वक्त तुमारी उंग्री चूट जाती समझे अब उसके धंकी को सुनकर सुनाओ अकुडू की तरफ से माफ ही मांगता है और मिंग्टैन भी फैंग्यू को शान्त करता है और कहता है कि तुम टेंशन मतलो इस प्रॉबलम को मैं खुदी सौल्ब कर लूँगा वैसे मैं भी गुरूप A में हूँ और बॉक्सिंग की ट्रेनिंग ले रहा हूँ इसलिए इसे मैच में मैं देखी लूँगा और ये कहकर मिंग्टैन चला जाता है अब सुन हाओ अपने कॉलेज में लौटता है और वो अकुडू को बलाकर वार्निंग देता है कि आइन्दा किसी के साथ ऐसी हरकत की तो मैं खुद ही तुमको मार डालूँगा वहां में ट्रेनिंग कर रहा होता है लेकिन वो काम के वक्त भी किसी भारी चीज़ को उठा कर फिजिकल स्ट्रॉंग बन रहा होता है अब फैंग्यू और फैंग्जो हूँ कार में अपने दादा जी की फ्रेंड से मिलने जा रहे होते है फैंग्जो हूँ ड्रावर को लंबा रूट लेने को कहता है अब फैंग्यू पूस्त यह तो वो कहता है कि दादा जी की फ्रेंड का बेटा तुमारी उम्र का है और मुझे तो लगता है कि दादा जी ने तुमारे लिए कोई सेटिंग कर रखिये वहाँ पर अब बताओ कि तुमको वहाँ पर जल्दी जाना है या देट से अब फैंग्यू को उसकी बाद ठीक लगती है आज तुमें एक बहुती बड़े व्याइपी को सर्फ करने वाले हो इसलिए जरा ध्यान से करना और ये कहकर ओनर चला जाता है हलांकि इसी होटल में फैंग्यू और फैंग्जो यू उनके दादा जी के फ्रेंड से मिलने आ रहे होते हैं और दोनों की आते हैं उनके दादा जी पूछते हैं कि तुमने इतनी देर कहां लगा दी लेकिन उनके फ्रेंड इन दोनों के सपोर्ट में कहते हैं कि दोनों ट्रैफिक में फंस गया होंगे इसलिए लेट हो गई और फिर वे बाते करने लगते हैं उनके फ्रेंड अपने बेटे को बताते हैं कि ये फैंग्यू है, याद है बच्वन में तुम दोनों साथ खेलते थे, उनका बेटा कहता है कि हाँ, हम दोनों एक ही क्लास में बैठा करते थे, मुझे अच्छी तरह याद है कि फैंग्यू मुझको बहुत ही पसंद करती थी, अब फैंग्यू का वही फ्लेश बैक दिखाते हैं, जो वो जिन्दगी बार नहीं भूल सकती, बच्वन में उसने अपने क्रश को गिफ्ट दिया था, लेकिन उसने बेचारी को पाकल मॉस्टर कहकर सब के सामने इंसल्ट कर दिया था, और वो क्रश कोई और नहीं, यही ल मागता है कि वो इसी होटल में काम करता है, लेकिन वो ऐसे भाहर चले जाती है, जैसे वो मिंग्टैन को जानती ही नहीं, फिर मिंग्टैन कोई चीज लेने भाहर जाता है, तो फैंग्यू सीड़नों पर बैटी कुछ सोच रही होती है, मिंग्टैन उसको देखकर वही खड साइंगे क्या तुम भी आओगी अब फैंग्यू कहती है कि एक बार तुमारे बर्टडे पर मैंने तुमको गिफ्ट दिया था लेकिन बदले में तुमने मुझको पागल मौस्टर कहकर मेरे इंसल्ट की थी और अब शेविर रिलाइस करता है कि फैंग्यू को सब कुछ याद है वो कहता है कि मुझे भी तुम पर करश था लेकिन मेरे दोस्त मेरा मज़ाक न उड़ाए इसलिए मैंने उस दिन तुमको ऐसा कह दिया और आगे कहता है कि उसको बच्छवन की नादानी समझकर मुझको प्लीज माफ कर दो और इस तरह वो फैंग्यू को बहुत ही मनाता ह होगा और तभी शेवी को एक कॉल आता है और वो कहता है कि वह अब भी वैसी है बिल्कुल पागल मुझे उसे शादी करने का कोई शौक नहीं है लेकिन मेरे पापा अपने बिजनेस के लिए ये रिष्टा जोड़ना चाते हैं इसलिए मैं कुछ कह नहीं सका और निंग टै है कि मेरे बर्थडे पार्टी में तुम जरूर आना वरना तुम्हारे दादा जी मुझको गलास समझेंगे और इस तरह वो सेंटीमेंटली फैंग्यू को लॉक करने की कोश्य करता है अब इसी बीच मिंग टैन वाइन को गलास में डालते वे गलाती से शेवी के ओपर डाल आने लगता है कि क्या तुम देख नहीं सकते तुम्हारे मैनेजर को अभी बिलाओ मैं कम्टेंट करूँगा अब मैनेजर आकर मिंग टैन को डांट कर भेज़ देता है और इन लोग उसे माफी मांगता है और अब मौका पाकर फैंग्यू भी वहां से बच निकलती है अब तुम्हारे हर मुमेंट का क्या मतलब है ये मैं खुब जानती हूँ तो अब बताओ तुमने ऐसा क्यों किया तब मिंग टैन अपना दिल खोल कर कहता है कि मैंने अभी तुमको समझा है एक बार मैंने भी तुमको पागल कहकर तुमारा दिल दुखाय था और मुझे नहीं प कहता है कि पैसे उनके लिए जरूरी तो है लेकिन क्या स्थिक पैसी जरूरी है तुम उनकी फिकर मत करो इस प्रॉब्लम को मैं खुदी स्वाल कर लूँगा और ये कहकर मिंग टैन जाने लगता है एक मैं डुको यार पैसे तो तुम नहीं लोगे लेकिन आज मुझे बचा है फिर वो फैंग्यू को बैयूनों की मा से मिलवाता है फिर गर्मा गरम नूडल्स भी आ जाते हैं और मिंग टैन खाने लगता है अब फैंग्यू कंफ्यूज होती है कि वो खाए या ना खाए इतना सोच मत टेस्ट करके तो देखो फिर तुम और मांगोगी अब फैंग् पर बायूनों आता है और फैंग्यू को देखते ही बड़ा एक्साइडिट हो जाता है आप मेरी शॉप में आई ओ ये तो मेरा लग है ये कहकर वो अपनी बगबग शुरू करने लगता है फिर वो इशारा करके मिंग्टैन से पूछता है कि तुम दोना भार भी साथ घुम तो तुम भी सुन लो वो मेरी क्रश है क्या तुम इस मामले में मेरी मदद करोगे अब मिंग्टैन भी ओके कह देता है फिर घर आकर भी फैंग्यू के सामने नूडल शॉप का वही सीन चल रहा होता है जब मिंग्टैन ने उसके बाल हटाए थे लेकिन यहां कब भढ़ जा करके एक दम ठीक बजा देता है कि उस दिन आफिस में जो फूड डिलीवरी वाला लड़का है था वही है ना तुम्हारा मिंग्टैन तुमने कहा था कि वो कॉलेज में तुम्हारा जूनियर है हम्म मैं समझ क्या तो उसने जान बुझकर ही शवी पर वाइन गिर था और यह रज़े सुनकर फैंग्यो को शर्मा जाती है और वो कहती है कि तुमने जादा स्मार्ट बरने की कोशिश की तो मैं तुम्हें कार्ड्स खेलने नहीं बुलाउंगी और फिर तुम मेरी मार खाते रहोगे समझे नहीं बाबा स्मार्ट नहीं बरूंगा लेकिन अगले भाड तुम दोनों बहार जाओ तो मुझे भी साथ में जाना मैने उस दिनों से बहुत ही बुरा बुरा कह दिया था इसलिए मुझ को जी जा जी से मिलना है और उनको सौरी भी कहना है अब यहां मिंग 10 का वही हाल होता है वो फैंक्यू के बारे में सोच सोच कर पागल हो रहा होता ह और उसकी दीवी साइकल को निहारा होता है और दोस्तों इसी के साथ यह एपिस्टोड यहां पर खत्म होता है वाह क्या एंडिक थी क्या मिंग 10 क्वालिफायर मैचेस में जीत कर फाइनलस में पहुंच पाएगा और कहानी में आगे क्या हुआ यह सब जानने के लिए देख यह जचे कि अंग जानने के आपने किमी एड़ी में पर मैंख़ा हुआ यहा है